नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका स्वागत करता हूं। मनीष सिसोदिया जेल में हैं, उनकी हालत पहले से ज्यादा खराब है। जेल के कटघरे में टीवी के सामने न्यूज वह दिन रात वो देख रहे हैं न्यूज, काफी ज्यादा हताश और निराश होकर बैठे रहते हैं। खबर जो आ रही है मीडिया में उसको देखकर और ज्यादा तनावपूर्ण उनको ऐसा लगता है कि क्या मैं अब जेल से बाहर निकल पाऊंगा, केजरीवाल मुझे बचा पाएगा। लेकिन आपको बताएं कि तिहाड़ जेल में जो उनके साथ बड़ा हादसा हुआ है उसको लेकर के बड़ा मामला जो निकल करके सामने आ रहा है वो अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इससे सिसोदिया की रातों की नींद जो है वो गायब हो गई है। केजरीवाल ध्यान करने बैठ गए हैं, उनको चिंता सता रही है कि अगर सिसोदिया पर अटैक हो गया, उनके जान से अगर उनको मार दिया गया तो सीधा आरोप केजरीवाल पे ही लगेगा। केजरीवाल बहुत ही दिमाग से खेल रहा है, सेफ गेम प्लान पूरी तरीके से खेल रहे हैं केजरीवाल जी। उनको ऐसा लगता है कि मैं अगर कुछ भी करूंगा तो मुझे कोई पकड़ नहीं सकता है, सरकार भी उनकी है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, इस भारत देश में चाहे वो मुख्यमंत्री हो या फिर प्रधानमंत्री हो, अगर वह गलत करेगा तो उसको सजा मिलेगी, चाहे वह कितना भी बड़ा पद पे हो, यह फर्क नहीं पड़ता है। कानून सबके लिए एक है, कानून का हाथ बहुत बड़ा होता है दोस्तों। शायद यह बात केजरीवाल नहीं जानते हैं। शराब नीति केस में ईडी अब नया दांव खेलने वाली है। सिसोदिया और कविता दोनों को बैठा करके आमने सामने पूछताछ करने वाली है। सिसोदिया और विजय नायर को आमने सामने बैठा करके पूछताछ करने वाली है। सिसोदिया और दिनेश अरोरा को आमने सामने बैठा करके पूछताछ करने वाली है। फिर दिनेश अरोरा, वो नायर और कविता तीनों को एक जगह बैठा करके पूछताछ करने वाली है। अब ईडी तमाम लोगों का बयान दर्ज करके फिर से दोनों को अलग बैठा बैठा करके सारे लोगों का बयान को मिलाएगी। अगर उस बयान में कुछ भी झोल होता है, गलत होता है, तो सीधा लंबा जेल जाने की आशंका है। लंबा नपने वाले हैं ये लोग जितने भी भ्रष्टाचारी हैं तिहाड़ जेल में। इसलिए तो सिसोदिया बेचैन है, उनके ऊपर कभी भी हमला हो सकता है, अटैक हो सकता है। इसको लेकर के बहुत सारे बातें कही गई थी आम आदमी पार्टी के तरफ से, लेकिन यह आरोप निराधार है। खुद सुकेश चंद्रशेखर ने आरोप लगाया था कि सिसोदिया को वीवीआईपी ट्रीटमेंट मिल रहा है। यह भी बात आप जानते होंगे दोस्तों। इसके लिए जांच की मांग की थी सुकेश चंद्रशेखर ने। हालांकि सुकेश चंद्रशेखर भी कोई बहुत ही ईमानदार व्यक्ति नहीं है, वो भी भ्रष्टाचारी ही है। अब सवाल यह उठता है कि क्या केजरीवाल दिल्ली की जनता से कुछ छुपा रहे हैं? कुछ ऐसी बात जो सिर्फ केजरीवाल और मनीष सिसोदिया ही जानते हैं, एजेंसी को नहीं बताया जा रहा है।
और डर इस बात का है कि केजरीवाल सिसोदिया को कहीं अगर एजेंसी को यह बात पता चल गई तो हमारी मुसीबत बढ़ जाएगी। क्या इस डर से केजरीवाल अभी साइलेंट गेम खेल रहे हैं? सवाल तो दोस्तों बहुत सारे खड़े हो रहे हैं, लेकिन इसका जवाब न केजरीवाल के पास है ना मनीष सिसोदिया के पास है। बार बार केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के सारे विधायक नेता क्यों विरोध कर रहे हैं ईडी और सीबीआई का? सवाल तो यह भी खड़ा होता है, विपक्ष में क्यों इतना डर और खौफ है केंद्रीय एजेंसी से, ईडी और सीबीआई से? इसका सवाल का जवाब न केजरीवाल के पास है न मनीष सिसोदिया के पास है। तो उन तमाम चीजों से शक के घेरे में है विपक्ष, मनीष सिसोदिया और केजरीवाल। अगर यह बिल्कुल सही है तो फिर क्यों जांच एजेंसियों से डर रहे हैं ये लोग? अगर अपने आप को सही समझते हैं तो कोर्ट के चक्कर लगाने से क्यों डर रहे हैं ये लोग? इन तमाम सवालों का जवाब देना होगा केजरीवाल जी। और अगर नहीं आप सवाल का जवाब देते हैं तो वह दिल्ली के जनता की नजरों में शक के घेरे में है और आने वाले समय में उनको मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा देना पड़ेगा और आने वाले चुनाव में उनको कड़ी हार का सामना करना पड़ेगा। केजरीवाल जी, अपनी इच्छा से आप मुख्यमंत्री नहीं बने हैं, जनता ने आपको मुख्यमंत्री बनाया है, इसलिए आप मुख्यमंत्री के पद की गरिमा को समझिए और दिल्ली के जनता का सम्मान कीजिए। इस तरह का भ्रष्टाचारी और दलाली से आप दिल्ली की राजनीति में कभी भी सफल नहीं हो सकते। भाजपा कहते हैं और कहते कहते थक गई है भाजपा। केजरीवाल को हमेशा यह बात कहती है दोस्तों भाजपा कि आम आदमी पार्टी को कि अपनी गलती को सुधार लो या जो आपने गलती करी है उसको कबूल कर लो, मगर केजरीवाल ने अपनी गलती सुधारी भी नहीं और ना ही अपनी गलती को कबूल किया, बल्कि झूठ पर झूठ, झूठ पर झूठ बोला, दिल्ली के जनता का भरोसा तोड़ा, उनसे झूठा वादा किया। लेकिन कहते हैं ना, झूठ का घर, झूठ का साम्राज्य ज्यादा दिन नहीं टिकता है, न ज्यादा दिन दिखता है, वह आज नहीं तो कल मिट्टी में मिल जाता है। तो समय के साथ केजरीवाल का झूठ का साम्राज्य तहस नहस हो गया है। सारे कार्यकर्ता बिखर रहे हैं, पार्टी के विधायक में मनमुटाव है, लोग एक दूसरे से दूर भाग रहे हैं, बड़े नेता मंत्री जेल में जा रहे हैं, कुछ लोग जाने वाले हैं। तो केजरीवाल अपनी संकट के बादल खुद उन्होंने बुलाया है, अपने लिए खुद गड्ढा खोदा है, तो उस गड्ढे में खुद केजरीवाल ही जाकर गिरेंगे ना, दूसरा कोई थोड़े ना गिरेगा, दूसरा कोई नहीं गिरेगा दोस्तों, बताएं आपको, उसमें केजरीवाल ही जाकर के गिरने वाले हैं। ये जो मकड़ी का जाल इन्होंने बनाया है उसमें जाकर के खुद फंसने वाले हैं। मनीष सिसोदिया तिहाड़ जेल से संदेश भेज रहे हैं और कह रहे हैं कि मुझे जेल में तो डाल दिया है, लेकिन मेरी हिम्मत को तोड़ नहीं सकते हो। आप किस हिम्मत की बात कर रहे हैं?
सिसोदिया जी, आपको कोर्ट ने सजा सुनाई, आप सीबीआई के हिरासत में हैं, आपको तिहाड़ जेल में रखा हुआ है, लेकिन आपकी मुस्कान ऐसा लगता है जैसे आपने कुछ गलती नहीं किया है, आपने कोई बहुत बड़ा काम कर दिया हो। आपकी मुस्कान ऐसी थी, बेशर्म की तरह आप मुस्कुरा रहे थे। या तो आपको ऐसा लगता है कि केजरीवाल है ना, मुझे बचा लेगा, या तो फिर आप बेशर्म की सीमा को पार कर रहे हैं। इंसान जब चारों तरफ चर्चा होने लगे इंसान की, चर्चा भी दोस्तों दो तरह की होती है, एक अच्छी और दूसरी बुरी। तो आपकी चर्चा बुरी हो रही है, सारे लोग कवर कर रहे हैं, कवर में दिखा रहे हैं मीडिया में, आपको जेल हुआ है, आप करोड़ों के घोटाले में जेल में हैं, आपको हंसी आ रही है। आपको कैसे हंसी आ सकती है? हो सकता है कि टूट चुके हैं सिसोदिया, पूरी तरीके से फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, मजबूर हो गए हैं। अब तो उनको आसरा भी नहीं है कि उन्हें कोई बचाएगा। जेल की हवा खाइए और बिस्तर पे बेचैन की नींद सोइए। सिसोदिया ने अगर कहीं अपना मुंह खोल दिया तो केजरीवाल का क्या हाल होगा यह उनको भी पता नहीं है। इसलिए केजरीवाल जो कर रहे हैं वह बिल्कुल गलत है। केजरीवाल के अब बड़े-बड़े नेता जेल जाने के लिए बिस्तर तैयार रखे हैं, कभी भी बुलावा आ सकता है उनको, कभी भी ईडी सीबीआई समन कर सकती है, कभी भी उनको बुला करके उनसे पूछताछ कर सकती है। और पूछताछ में अगर उन्होंने गोलमोल बात करी, बात को घुमाया, तो गिरफ्तारी ऑन स्पॉट उसी वक्त हो जाएगी, उनको जेल के अंदर डाल दिया जाएगा। उस वक्त केजरीवाल भी कुछ नहीं कर सकते हैं। जिस तरीके से केजरीवाल कहते हैं मैं गरीबों के लिए जीता हूं, मैं गरीबों के लिए कुछ करता हूं, मैं सम्मान के लिए जीता हूं, आज यह सम्मान कहां गया आपका? आपका एक बड़ा नेता मंत्री जेल में है, क्यों बेल नहीं मिल रहा है, जमानत क्यों नहीं मिल रहा है? जवाब दीजिए केजरीवाल जी, आपको जवाब देना पड़ेगा। जवाब तो आप दे नहीं सकते हैं क्योंकि गलती जो आपकी है।